नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से प्राइस लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से Natural Gas MCX का चार्ट। दोस्तों, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम नज़र डालें तो मार्केट ने यहाँ पर एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज दिखाया, जिसमें मार्केट में थोड़ी करेक्शन बढ़ने लगी और प्राइसेस जो है नीचे मूव हुए और फिर जो क्लोजिंग थी कल की, मार्केट ने एक अपसाइड मूव दिखा के अपनी क्लोजिंग सेटल कर दी। आज का हमने सेशन देखा, मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग के साथ शुरुआत करी, प्राइसेस ऊपर कर गए, फिर वहाँ से करेक्शन और अभी करंटली हम देख रहे हैं प्राइसेस जो हैं धीरे धीरे नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं 181.80। दोस्तों, एक प्राइस था सिक्स हंड्रेड, वो सॉरी, वन हंड्रेड एटी टू, जिसके पास मार्केट अभी भी ट्रेड कर रहा है और ये वो प्राइस था जो आज से दो दिन पहले मार्केट में ट्रिगर हो चुका है। उसके नीचे मार्केट ने काफ़ी देर अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश की, रिकवरी आई 186 के आसपास तक के कुछ लेवल इसने टच किए, वहाँ से मार्केट में करेक्शन 181.90 अभी इसका करंट प्राइस है। ये चीज़ें क्या इंडिकेट कर रही हैं कि मार्केट में एक ओवरऑल जो ट्रेंड में एक मेजर डाउनसाइड के लिए Natural Gas ने एक कदम जो उठाया है, उसमें जो भी बाइंग आती है या फिर एक अप ट्रेंड हमें देखने को मिलता है, तो वो हमारे लिए मतलब शॉर्ट सेलर्स के लिए एक सिर्फ एग्जिट करने की ही एक अपॉर्चुनिटी होगी, उसके अलावा कुछ नहीं। कोई भी लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करना वो प्योरली इंट्राडे के लिए आपके लिए बेनिफिट में रह सकता है। उसे अगर आप होल्ड करने की कोशिश करते हैं तो कहीं ना कहीं आप काफ़ी ज़्यादा रिस्क में एंटर कर जाएंगे। लॉन्ग पोजीशन को बिल्कुल अभी ख़ास तौर से अभी कुछ दिन तक के लिए, जब तक मार्केट नीचे या तो एक सपोर्ट नहीं दिखाता कहीं पर। अभी देखिए, अभी मार्केट नीचे आया, वहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट जो होना था इसे वो भी हो चुका और एक डिप लेने की मार्केट कोशिश कर सकता है। करंट प्राइस है 181.90, पर इसमें भी ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे कि प्राइसेस नीचे जा रहे हैं। इंट्राडे में हमें देखिए, शॉर्ट पोजीशन अगर आपकी प्रॉफिट में जा रही है, क्लोज हो रही है, तो आप उसे नेक्स्ट डे के लिए कैरी करने का सोच सकते हैं। लॉन्ग पोजीशन अगर आपकी प्रॉफिट में जा रही है, लॉस में तो बिल्कुल नहीं, अगर प्रॉफिट में जा रही है तो भी आप उसे आ, आगे के लिए कैरी ना करें, ये मेरा मतलब है। ठीक है, करंट प्राइस है one eighty one point nine zero. थोड़ा सा और आगे चलते हैं, देखते हैं किस तरीके का ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हम देख रहे हैं मार्केट में एक अच्छी करेक्शन जो लास्ट वीक से स्टार्ट हो गई थी, लास्ट वीक के बिल्कुल एंड टाइम से स्टार्ट हुई थी ग्यारह बजे के आसपास रात को। फिर तब से मार्केट ने एक नीचे की तरफ सपोर्ट लिया, थोड़ी सी रिकवरी, फिर वहाँ से मार्केट में एक करेक्शन इस तरीके से। और आज हम देख रहे हैं मार्केट में एक करेक्शन जो बनी हुई है वो one eighty one, one eighty two के आसपास मार्केट का ट्रेड चल रहा है। कल का लो इसने ब्रेक नहीं किया है, ठीक है। और थोड़ी सी और करेक्शन अगर मार्केट में आती है तो और ज़्यादा नीचे में जो लास्ट वीक का जो लो था वो ब्रेक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। सॉरी, ये लास्ट वीक का नहीं है, इसी वीक का है, पर इसके ब्रेक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे अगर इन्हीं प्राइसेस पे Natural Gas ने अपने आप को होल्ड कर लिया तो। अभी और अगर इसमें कोई भी अप ट्रेंड आता है तो हमें, मतलब अप ट्रेंड नहीं, एक मूव आता है अप साइड की साइड में, मतलब कोई रिकवरी फेज फिर से बनने लगता है, तो किस लेवल का हमें ध्यान रखना है। और वो भी अगर हम कोई भी, मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूँ, कोई भी लॉन्ग पोजीशन अगर हम बनाते हैं तो वो प्योरली इंट्राडे अगर हम रखें तो ही सही रहेगा। नेक्स्ट डे के लिए कैरी बिल्कुल ना करें इन लॉन्ग पोजीशन, ठीक है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो Natural Gas में जिस तरीके से इस डाउन साइड को मार्केट ने कंटिन्यू किया हुआ है, ये थोड़ा कंसोलिडेशन का टाइम पीरियड ज़रूर था और डिप लिया मार्केट ने यहाँ पर, फिर नीचे, और फिर ये नीचे जाने के लिए अभी थोड़ा सा कर्व बन रहा है, पर बहुत बड़ी कंफर्मेशन नहीं, क्योंकि सपोर्ट बेस है ये इसका, ठीक है। सपोर्ट मिल गया है, ये कब कंफर्म होगा। थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ अगर हम देखें मार्केट में सेलिंग, थोड़ा बाइंग, फिर सेलिंग, फिर बाइंग, बाइंग, मतलब जिगजैग पैटर्न, और ऊपर वहाँ से करेक्शन, और ये कंसोलिडेशन इस पार्ट में अभी होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। ये देखिए, ये जितना पार्ट है मार्केट में, इसमें बिल्कुल लोएस्ट प्राइसेस पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। ये कुछ इस तरीके से है, एक डिप लिया और उसके बाद इस तरीके का ये एक पैटर्न बन रहा है। ये अगर नीचे को जाने लगता है तो जो क्रैश है वो भी और ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से जब मार्केट कोई ऊपर की तरफ मूव कर रहा होता है तो ऊपर जाता है यहाँ इस तरीके से, फिर नेक्स्ट वेव ये दिखाता है। तो इसी तरीके से डाउन साइड में ये एक वेव दिखाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। अ, पर नीचे में जो इसका लोएस्ट प्राइस है वहाँ पर थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर मिला हुआ है। वो कब कंफर्म होगा कि मार्केट को सपोर्ट मिल गया है, उसके लिए अभी हम वापस बात करेंगे। और आगे चलते हैं डेली चार्ट्स पे, यहाँ हम देखते हैं मार्केट में कंसोलिडेशन, अपसाइड, फिर डाउन साइड, फिर अपसाइड, फिर यहाँ से करेक्शन, फिर अपसाइड, फिर डाउन साइड। और ये हम देख रहे हैं कि इस पोर्शन में आ, तीन ट्रेडिंग डेज हो गए हैं मार्केट को कंटिन्यूसली और इस रेंज के बाद भी रिकवरी की कुछ बहुत मेजर मूवमेंट नहीं आ रही है मार्केट में। वापस प्राइसेस नीचे हैं। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। देखिए, हर टाइम फ्रेम पे एक ही चीज़ कॉमन है कि मार्केट अपने बिल्कुल लोएस्ट प्राइसेस पे अभी ट्रेड कर रहा है। ठीक है, इस तरीके का एक पैटर्न इसमें बन रहा है 182.20 और आप ये देख रहे हैं कि ये फोर्थ कैंडल है जिसमें जो लोएस्ट प्राइस है वो लगभग चारों कैंडल का ऑलमोस्ट वन एटी टू के आसपास ही है। वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखिए उन प्राइसेस को अब हम डिस्कस करते हैं जो अब इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ के मार्केट ने जो सपोर्ट लिया है वो कब कंफर्म होगा? सबसे पहला प्राइस है 183.70। जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता अपसाइड में तब तक कोई भी सपोर्ट जैसा तो आप बिल्कुल ना सोचें। ठीक है, जो सेलिंग प्रेशर है वो कंटिन्यू रह सकता है जब तक 183.70 ब्रेक नहीं होता इसमें अपसाइड में। यहाँ से अभी भी डेढ़ रुपये और ऊपर है, तो जब तक वो प्राइस ब्रेक नहीं होगा कुछ ऐसा ना सोचे। जो एक इंपॉर्टेंट प्राइस है, देखिए मार्केट में सेलिंग आई, पहली बारी इसने कोशिश करी, फिर सेलिंग आ रही है, अगर दूसरी बारी कोशिश होती है तो वहाँ पर हम इंट्राडे के लिए लॉन्ग पोजीशन के लिए कोशिश कर सकते हैं। वो कौन सा प्राइस रहेगा? 186.10 के ब्रेक होने के बाद, मतलब इसे टू ज़ीरो आप पे आप लगा के रखिए, 186.10 जब ब्रेक होगा, मेरे ख्याल से यहाँ कहीं का प्राइस है, तो मार्केट को एक स्ट्रेंथ मिल सकती है इंट्राडे टू, मतलब एक दिन और आप समझ लीजिए कि नेक्स्ट डे तक के लिए, और फिर मार्केट वापस नीचे जाएगा नहीं जाएगा वो कहना थोड़ा सा मुश्किल है। मतलब उसमें फिर से सेलिंग प्रेशर कब बनेगा, ओवरऑल ट्रेंड क्योंकि डाउन साइड का ही है, तो ऊपर कितना और कब तक के लिए होल्ड करेगा वो एक बार इस प्राइस के ब्रेक होने के बाद ही हमें पता चलेगा। और अगर ये प्राइस ब्रेक नहीं हो रहा, सिर्फ 183.70 ही ब्रेक हुआ है, तो आप इस तरीके से आप उसे समझिए कि मार्केट यहाँ से ऊपर तक जाने से पहले एक सेलिंग प्रेशर फेस कर रहा है, प्राइसेस फिर से नीचे की तरफ मूव करने की कोशिश कर सकते हैं। क्योंकि कुछ दिनों से हम ऐसा भी देख रहे हैं कि मार्केट में Natural Gas के प्राइसेस में जो मूवमेंट है वो काफ़ी कम हो गई है। नीचे एक सेलिंग प्रेशर जो है वो पूरे दिन एक दिखाई देता है, प्राइसेस जो है अब उतने वॉलेटाइल नहीं रहे हैं। और जब भी कभी कोई मार्केट में एक डलनेस आने लगती है, वॉल्यूम गायब होने लगता है, तो आप ये मानना कि प्राइसेस के नीचे जाने के चांसेस धीरे-धीरे ज़्यादा बढ़ते रहते हैं। ठीक है, तो अगर मार्केट डल मार्केट रहेगा तो प्राइसेस धीरे-धीरे नीचे की तरफ ही मूव करेंगे। और आ, लोअर साइड में अगर अभी की बात करूँ तो 160 65 के अराउंड मार्केट को सपोर्ट मिलेगा, ऐसे कुछ चांसेस लग रहे हैं। देखिए डाउन साइड में भी कुछ भी ऐसी एक्सपेक्टेशन मत रखिए मार्केट से कि मार्केट में एक रिवर्सल आ जाएगा, प्राइसेस और कहाँ जाएंगे, प्राइसेस नीचे जा रहे हैं तो नीचे जा रहे हैं, ये बहुत क्लियर है हमारे सामने। ऊपर में एक प्राइस है 192, ये मार्केट में और ज़्यादा स्ट्रेंथ दे सकता है, तब थोड़ा सा जो लॉन्ग पोजीशन होल्डर है उन्हें थोड़ा सा एक रिलैक्स मोड में आने की ज़रूरत है। देखिए 186.10 सिर्फ इंट्राडे में आपको हेल्प कर पाएगा कि प्राइसेस जो हैं और थोड़ा सा एक अपसाइड दिखा सकते हैं, तीन चार रुपए की शायद एक अपसाइड आ जाएगी, पर 192 के ऊपर उसका जाना और होल्ड करना, उसके बाद ही आप ये सोच सकते हैं कि प्राइसेस अब ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं और अब हम पोजीशन एक दिन के लिए कैरी कर सकते हैं, नेक्स्ट डे के लिए कैरी ओवर कर सकते हैं। अदरवाइज कहीं भी किसी भी लेवल पे आप ये माइंड मेकअप मत कीजिए कि आपका आज कोई भी ट्रेड अगर प्रॉफिट में भी एंटर हो रहा है तो उसे आप नेक्स्ट डे के लिए होल्ड करिए। ज़्यादातर चांसेस किसी भी अपसाइड में ये बनते रहेंगे जब तक 192 ब्रेक नहीं होता कि मार्केट में next day gap down opening हो सकती है। ठीक है, तो कुछ इस तरीके का एक सिनेरियो बन रहा है। और इसके बाद जो लेवल है, जो लास्ट लेवल होगा वो है 210। 210 भी अगर ब्रेक हो गया तो यहाँ से यहाँ तक हम ये देख रहे हैं कि 18 रुपीज़ का एक गैप है, यहाँ पर हमें एक अच्छी स्पेस मिलेगी लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करने की। तो 192 इसके बाद ही आप ये सोचें कि आपको बाइंग करनी है। 186.10 प्योरली इंट्राडे लेवल है और सिर्फ आज अगर ये ब्रेक होता है ऊपर में तो सिर्फ आज आज के लिए आप इसे सोच, सोच सकते हैं। और अगर 183.70 अभी ब्रेक नहीं होता तो मार्केट में सेलिंग के कंटिन्यू रहने के चांसेस आज बने रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये था मेरा Natural Gas MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।